जे जे राम श्री अनंत भगवाने की जे सूत उवाच पुरा तुजान वीती रे धर्मो धर्म पराक्रमा जरासंद वदार्थाय राजिसू यमकल पयत क्रिष्णेन सह धर्मो सू भीमार जुनसमन मिता यग्य सालाम प्रकुरवीत नाना अतनोपशो भीताम मुक्ता फलसम आकीरणाम महिंद्रा लेसन निभाम यग्यार थंभू पती निसर्वान समानी अप्रेत नता गांधार इतन योराजा चेकिता नरपनंद ना दुर्योधन इति ख्याता समागित नमकालें दृष्ट्वाद दृष्ण स्तत्र प्रांगणम जलसन निधिम उर्धन कृत्वाद वस्त्रानी तत्र कचंसने सनई समित वक्ता संद्रश्ट्वाद रूपत ज्यादी विरांगना दृष्ण जलमध्य पपात हो कहते प्राचीन समय में गं नादी से जटित जो है यगिसाला बनवाई गई थी और उसमें संपूरुन राजाओं को जीत करके पांडव चारों दिशाओं को जीत करके वहां से राजाओं को ले करके आये थे उसी सभा में गांधारी धृत्राश्ट पुत्र दुरियोधन यगिसाला में आया और प्रा दुरियोधन आगे जलको भूमी जानकर के उसमें गिर गया यह देखकर के राजा लोग और दुरूपदी यह सब हसने लगी यह देखकर महाराजा जारा दुरियोधन अच्छन्त करोधित हुआ और शकुनी अपने मामा शकुनी के साथ अपने राजी में जाने के लुद्य हुआ उसमें शकुनी ने कहा कि देखो बहुत काम आगे करना है इसलिए इस महा कुरोध का आप त्याक करें है राज़ें रिग्यसाला से अपने घर जाने के लिए उठीए ऐसा ही सही कह करके दुरियोधन यह देखकर से चला आया राजागर ने यह साला से अपने अपने र मंत्रत किया और चल पूर्वक जुए में उनका संपूरून राज हरन कर लिया और भगवान श्री कृष्ण के प्यारे भक्त पांडव जो है अपने पांचों पांडव द्रोपदी के सहत इसी काम्यक बन में जहां हम लोग बैठे हैं इसी काम बन के क्षेत्र में जंगली ब श्रीपन अवस्था में रह रहे थे भगवान श्री कृष्ण जब यह जाना की पांडव काम्यक बनमें विराजे हुए है तो भगवान श्रीकार द्वारी आसे इस काम्यक बन में काम बन में आये और अरणे बरतमानास्ते पांडबा दुक्रिशा कृष्णाम दृष्टवा महात्मानम प्रणिपत्यता कमम कहते हैं उस जंगल में देख करके बहुत दुख हुआ राज युदुष्ष्षिर से बोले युदुष्षिर ने कहा भगवान श्रीकृष्ण को देख करके सबको बड़ी प्रसनता हुई पांडबों को दुरोपदी के सहथ दुखी देख करके भगवान श्रीकृष्ण के मन में भी बड़ी पीड़ा हुई युद्रिश्रे ने कहा कि भगवन मैं अपने पतनी और भाईयों के सहत अच्यन्त दुख के समद्र में डूब रहा हूँ आप कृपा करके हमें कोई ऐसा उपाय बताईए जो मैं दुख के समद्र से पार उतर जाऊँ आज आप कृपा करके हमें किस देवता की पूजा करूं और किसकी कृपा से मैं अपने खोए हुए राजी को पुना प्राप्त करूंगा आप कृपा करके उस ब्रत का उपदेश करें भगवान श्री कृष्ट ने कहा का कि देखो ये अनन्त भगवान का व्रत है जो कोई इस व्रत को करे अथवा पूरुष इस व्रत को करे तो उसके समपूर्ण जीवन भरके पापनश्ट हो जाते हैं भादों के मास में शुकल पक्षी के चतर दसी तिती कोय व्रत होता है इस वर्त के अनुष्ठान से संपुरुन नश्ट हो जाते हैं युदृष्ट्रे ने पूछा कि भगवन ये अनन्त भगवान कौन है क्या शेश भगवान को ही अनन्त भगवान कहते हैं अथवा तक्षक नाग को अनन्त कहते हैं अथवा परभ्रम परमात्मा को भी अनन्त कहते हैं आप प्रपा करके बताएं अनन्त देव हैं कौन जिनकी पूजा इतनी विधुपूर्वक की जाती है तो भगवान श्री कृष्ण ने कहा कि धर्मारा जुष्ठिर मैं ही साक्षात अनन्त देव हूं अलग से कोई देवी देवता अनन्त नहीं है मैं स्वयम ही अनन्त देव हूँ यह मैं तुमसे सत्य सत्य कहता हूँ भगवान ने कहा हे धर्मराज अनन्त हमारा ही नाम है इसे हमारा ही स्वरूप समझो सूरी आदी जितने देवता हैं और कालादी जो कहे जाते हैं सब कुछ मेरा ही स्वरूप है कला कास्टा महूर्त दिन रात्री अथवा जितने शरीरवान प्राणी हैं पक्ष मास रितु वर्स युग कालादी की ववस्ता सम मेरा ही स्वरूप इसके समझना चाहिए यह मैंने जो कालादी अपने कालात्मा स्वरूप की व्याख्या की है इसी मेरे कालात्मा स्वरूप का नाम अनन्त है वही में भूमी का भार हरन करने के लिए इसमें कृष्ण नाम से धराधाम पर अवत्रित हुआ हूँ दानवा नाम बधार थायओ बस्देव कुलोध भाम माम पिद्दी सत्वं पार्थव साधु नाम पालनायचो दुष्ट दाजदेच्यों का बध करने के लिए मैं बस्देव जी के कुलिमत पन हुआ हूँ और साधुं के पालन के लिए भक्तों के परिपालन के लिए मेरा अवतार हुआ है जिनका ना आदी है न जिनका मद्य है न जिनका अंत है वैस वह अनंत परमात्मा युद्धिश्ठेर मैं ही हूँ कृष्ण विष्णु शिव वैकुंठ सूर्य चंद्र सरवत्र व्याप्त इस्वर मुझको ही समझो है युद्धिश्ठेर नहीं है उत्तम जिससे ऐसा विष्वरूप जो योगी लोगों के लोगों से ध्यान किया गया वह संपूर्ण विराट विष्वरूप अनंत मैं ही हूँ चौदह इंद्र आठ बसू बारह सूर्य ग्यारह रुद्र सात रिशी सात समुद्र तथा व्रिक्षाद सेथ संपूर्ण परवत पूराविराट व्रम्भांड यही अनंत का स्वरूप है और यह अनंत मेरा ही स्वरूप है सत्ताइस नक्षत्र दस दिशा प्रत्थी सात पाताल भूरुवादी सात स्वर्ग वह हमी है इस विशय में तुम किसी भी प्रकार का संदेह न करो युद्रश्टिर ने कहा अनंत वरत माहात्में विधिम वेद विदांबरो किम परिणम किम पलं चास्या किम दानम कस्य पूजनम केन चादू पूराचीरिणम मरत्य केन प्रकासितम एवं सविस्तरम बुरूहि अनंत वरतम अम युद्षरी ने का कि भगवन अनन्त-वृत की माहात्Ó क्या ए उसकी बिधी क्या है अनन्त-वृत का अनुष्टान करने वाले प्राणी को क्या पूर्व क्रत किस ने अनुष्टान किया था मृत्य लोक में ये कैसे अवतरित हुआ कैसे लोगों ने इसको जाना या विस्तार पूर्वक कहिए श्री कृष्ण उबाच आसीत पुराकृत योगे सुमंत्र नाम बईदु जहा बसिष्ट गोत्र संबूताम सुरूपाम चब्रगो सुताम भगवान श्री कृष्ण ने कहा के सत योग में सुमंत नाम के एक ब्राहमन थे बसिष्ट गोत्र में उत्पन दीक्षा नाम की कन्या के साथ उन्होंने विवाह किया ये महर्शी भ्रगो की कन्या थी वेदोक्त विधी से उन्होंने विवाह किया और उस दीक्षा नाम की स्त्री से समय आने पर एक सुन्दर लक्षनों से युक्त कन्या का जन्म हुआ वह सीला नाम की कन्या शील गुण से युक्त थी इसलिए उसका नाम शुशीला रखा गया कन्या पिता के गर में बढ़ने लगी और उसकी पतिवरता माता कालजवर के दाह से दुखी हो करके नदी के जल में प्राण त्याक करके स्वरग को चली गई और सुमन्तु नामक ब्राह्मन ने धर्म नाम की एक दुशीला नाम की कन्या से विदिप्रुवग विवा कर लिया वह इस्त्री नाम के अनुसार ही दुष्ट सभाव की थी करकस बचन बोलने वाली थी बड़ी प्रचंड थी वह शीला नाम की कन्या अपने पिता के घर ग्रह कारे करने में बड़ी चतुर थी वह आंगन बाहर दरवज्य की उपर दहली की उपर स्वस्तिका चिन शंक कमल के नीले सफेद काले अनेक प्रकार के चिन्यों को लिख करके देखा करती थी बड़े मने सुंदर रंगुली बनाती थी इसके अनंतर इसी तरह से बहुत दिन बीतने पर कौमार अवस्ता में प्राप्तवा सीला पिता के घर में बड़ी मंगल देने वाली हुई उसको देखकर पिता सोचने लगे किया कन्या प्रत्वी में किस गुणवान बरको दें ऐसा विचार करवे दुखी हो गए उसी समय उत्तम वेद वेदांग जानने वाले कौंडिन्य नाम के रिशी उनके यहां आए उनक महरिशी कौंडिन्य ने कहा कि हे विप्रदेवता तुम्हारी गुणियोक्त कन्या स्रीला से मैं विवाह करना चाहता हूँ ऐसा आज सुनकर पिताने शुब दिन में इंद्रतुल्य कौंडिन्य मनी को अपनी शीला नाम की कन्या का विदिपूरवक दान कर दिया भगवान श्रीकष्णी ने कहा कि धर्मणा सुमन्थु ने वेदविधी से उसका विवाह कर दिया और इस्त्रिया गीत काने लगी ब्रामन लोग सौस्थी वाचन करने लगे बंदी जैगोस करने लगे और सुमन्त ब्रामन अपनी करक्षा इस तरी से बोला जिसका नम दुश्रीला था बोला दामाद के संतोष के लिए कुछ द्रव्यादिक दहेज में देना चाहिए ऐसा सुनकर वह करकसा क्रोध से घर की सोभा बिगाड कर संपुन द्रव्याद एक पेटी में चीतरा बंद करके दमाद से बोली कि आप अपने घर जाईए हमारे घर में कुछ भी द्रव्य नहीं है यद विश्वास नहों तो देख लीजे श्री कृष्णी जी ने का कि पार्त हैसा सुनकर वे मुनी उदास हुए और वा कन्या भोजन से बचे हुए अन्नादी को मार्ग में खर्च करती गई कौण्डिन मुनी सुमन्तु की कन्या सीला को बेल गाड़ी पर बिठा कर सनई सनई चलने लगे जाते जाते पुणे दायक यमना नदी को देखकर उसके किनारे रत खड़ा करके शिष्चों को नियुक्त करवे इश्णान सन्द्या करने चले गे मध्यान के समय भोजन का समय जान रत से उतर कर श्री यमना नदी के किनारे श्टीला ने लाल वस्टर पहने हुए इस्त्रीयों के जुण्नなた को देखा उन इस्त्रियों के समुख को चतुर दसी के दिन इस्त्री जनारदन भगवान का पूजन करते हुए देख उनके पास जाकर इस्त्रियों से इस्त्रीला ने धीरे धीरे पूछा तुम लोग यह क्या कर रही हो इस बृत का नाम क्या है यह सुनकर श्रीला बोली शील ही जिसका स्रंगार है ऐसा ऐसी वह शीला उस सीला से इस्त्रियां बोली यह अनंत नामक ब्रत है हम अनंत भगवान को ही पूज रहे हैं ऐसा सुनकर के शीला बोली कि मैं भी यह उत्तम ब्रत करूंगी अनंत ब्रत की विधी क्या है यह ब्रत किस प्रकार का है इसमें क्या दान होता है कौन से देवता का पूजन होता है वह मुझसे कहो यह सा सुनकर के स्थ्रियां बोलूं कि हैसी ले उत्तम अन्न को प्रस्थ मात्रमान एक सेर अन्न लेकर मालपुगा अधि पक्वान बनाकर आधा ब्रामन को देवे और आधा स्वयम भोजन करें इसका मतलब आधा सेर पूगा खाने का बिधान है एक सेर पूगा बनावे अधा ब्रामन को आधा खा जाए फिर क्रपनता न करते हुए शक्तिकनुसार दक्षणा देवे यह बरत नदी के तीर पर करें भगवान हरीकी कथा सुने इसलिए यमना जी को आवान करके यमना जी को प्रतिश्थित कर दिया जाता है कुशा के शेशनाक को बनाकर बांस के पात्र में रखकर परिश्णान कराकर मंडप के भीतर्स भगवान का सवीदी पूजन करे चंदन पुस्प धूप दीप अनेक प्रकार के नेविद मिश्ठान सहत रखे उसके आगे मजबूत सूत का डोरा केसर रंग में रंगा हुआ चऊद्aps का बायğ हात में बांद ये इस्त्रियों के लिए बायं हात में और ये मंद्र है अनंत्रो उच्छारण करें करें कि हे वाशुदेव नहीं है अंट जिसका ऐसे आप अनंत हैं संसार रूपी सागर में हम डूब रहे हैं इस संसार सागर से हमारा उधार करो और अनन्त रूप में आप हमें प्रतिष्ठित कर दो ऐसी प्रार्थना करे अनंतन्च करे बद्ध्वा भुक्त अभ्यम स्वस्थ मानसे अनंत बाहत में बांध करके स्वस्थ चित्र से फिर पोजन करना चाहिए भगवान नारेन का ध्यान करना चाहिए अनंत भगवान का ध्यान करना चाहिए भुक्तवा चांते व्रजेत बेश् प्रिष्टे नांतरात्मना साप चक्रे वर्तम शीला करे वद्धा सुदूरकम यह सुन करके शीला बहुत प्रसंद भई उसने भी ब्रत किया और अपने हाथ में बाएं हाथ में चौदा ग्रंतियुक्त दागा बांधा इसके बनाने का विधान यह है कि अपने शरीर के नाप के बराबर चौदा व्याम उसको नापे एक ही सूत्र और उसको फिर गणत करके चौदा ग्रंति उसमें लगावे एक सूत्का है केसर से रंगा हुआ तो तुमने अपना पूरा विधी का पालन किया च्रीजा तो इस प्रकार से वह अनंत को केसर में रंकर चौदा गांट का देकर बाएं हाथ में बांदे प्रथम स्वरन करें कि और उसने भी पूआ जो है लिए और पूआ लेकर के आधे ले लिया अधे ब्रामन को दे दिये अब सिष्ट खाकर प्रसन हो गई और पती के साथ बैल गारी में बैट पती तब तक संधिया पूजा करते रह गए और श दर गए अनंत भगवान की क्रपा हो गई वह अनंत भगवान का ब्रत करने से गोधन से युक्त हो गई खूब गाये उसको बढ़ गई धन धान्यादी से घर पर पूरुन हो गया वह सौनमे ग्रथत माने के मोतियों के हारों से भूशित रहने लगी और इतना उसके पास सम् अएकि बात है कॉंडिन लिशी ने बाएं हात में सीलाके वो अनंत जो सूत्र बांदा था उसको देख लिया देखते ही वे क्रोध से बोले कि अरे ये दोरा क्यों बांध लिए आए क्या मेरे उपर बसी करन करने के लिए दोरा बांध रखा है ये कॉंडिन रिशी ने कहा उसका कारण को सीला ने प्रणाम करके कहा भगवन जिन भगवान अनंत की कृपा से धन धान ने संपदा मनुश्य को मिलती है यह जीव संसार चक्र से छूड जाता है उन भगवान अनंत को ही हमने अपनी भुजा पर धारन किया है भगवान स्री कृष्ट ने कहा कि लक्ष्मी के मद में अंधेव करके कॉंडिन नाम के रिशी ने ब्राह्मन ने शीला का बचन सुनकर भी उसके बाह में जो अनंत बांधा था उसको तोड़ डाला और तोड़ करके तोड़ दिया और कहा कि अनंत कौन है ऐसा कह करके पाप कर्म करते हुए सुमूर्ख कॉंडिन ने डोरा अगनी की ज्वाला में डाल दिया शीला हाहा कार करते हुए दोड़ी और उसने जलती हुई आग से डोरे को निकाल लिया और दूध में डाल दिया दूध में उसको ठंडा कर दिया इस पाप कर्म के कारण उसकोंडे निरिशी की संपूर्ण स्री नस्ट हो गई गव चोर चुरा ले गए घर में आग लग गई धन नस्ट हो गया धन आया था और फिर चला भी गया आवत लक्षमी ऐसे आवे जयो नारियल में पानी एक महनुभाव कहते हैं कहावत और जावत में ऐसे जावे जैसे केंथा कुंजर खावे हाथी केंथ खाता है तो फल फल बसता है भीतर का गुदा चला जाता है वह सरीर से मन से दुखी हो गया और कॉंडे निरिश अपनी पत्नी से बोला कि मैं बहुत ही दुखी हूँ मेरा धन नस्ट हो गया है इस बिपत्ती का मेरे सरीर में ज्वर आदिताब बना रहता है चित में खेद रहता है इसका कारण क्या है तुम जानती हो तो कहो क्या उपाए है जिससे मेरा भाग या अच्छा हो ऐसा सुनकर शील ही भूशन है जिसका ऐसा सीला ने कहा कि अनंत भगवान के सूत्र को फेंक देने का अपमान करने का ही यह दुस्परिणाम है इसके लिए उपाए करें भगवान अनंत की शरण में जाएं अब तो ब्रामण समझ गया कि भगवान अनंत का तेरसकार है दुखी होकर कि वो भगवान अनंत की शरण में गया कॉंड़निमुनी खेद से प्राप्त हो करके बन में गए और बायू का भाक्षन करके कठोर तपस्या करने लगे। भगवान परमेश्वर का ध्यान करने लगे। जिन भगवान अनन्त की क्रपा से मुझे सब कुछ मिला। और आज जिनके अपमान से मैं सब कुछ से हीन हो गया। कष्ट के समुला में डूब गया। वो अनन्त भगवान म मेरे अपराज को शमा करें मेरे उपर कृपा करें ऐसा कह करके बन में विचरने लगा वहीं पर तत्रा पस्यत महाचूतम पुश्पितम फलितम द्रुबं बर्जितम पक्षिशंगातिक कीट कोटितम औरतम वहां बहुत ध्यान से सुनें वहां फूला हुआ एक आम का से पूछा कि कहीं भगवान अनंत को तुमने देखा हो तो बताओ क्योंकि मेरे चित में बहुत दुख है यह सुनकर के आम का व्रक्ष बोला कि हे ब्राम्वन मैंने अनंत भगवान को नहीं देखा यह सुनकर के दुखी हो करके कॉंडिन रिशी चल पड़ा और भगवान अ थी तो ब्राम्वन ने गाय से को प्रणाम करके पूछा के हे गव माता आप कृपा करके बताओ भगवान अनंत कहा है गाय ने कहा कि मैं भी अनंत भगवान का पता नहीं बता सकती हूं उसके बाद आगे जा करके घास पर बैठे हुए ब्रशब को देखा तो ब्रशब को प पुला के हे ब्राह्मन मैंने अनंत भगवान को नहीं देखा है आगे ब्राह्मन बढ़े तो उन्हें दो पुसकरणी दिखाई पड़े दुसकरणी माने चोटी तालाव वो दिखाई पड़े उन बावलियों का जल उनमें से इसमें से उसमें आ रहा था उसमें से अर दोनों परस्पन मिल रही थी और उसमें कमल कल्लार कुमदनी आदी सुंदर पुष्प खिले हुए थे बहुरा हंस चकोर बगुला आदी पक्षी उन बापियों में सुसोबित थे ब्रामन ने दोनों पुषकरणियों से पूछा कि तुम बताओ भगवान अनंत को तुमने कहीं देख है आगे बढ़े बहुत ध्यान से सुनें आगे जा करके एक हाथी दिखाई पड़ा और फिर एक गधा दिखाई पड़ा हाथी से भी पूछा और गधे से भी पूछा लेकिन उन्होंने भी कह दिया कि हम अनंत भगवान का पता नहीं जानते हैं अब तो कॉंडिन ने रिश हो करके गिर पड़े जब वे होश में आये तो भगवान अनंत को पुकार करके कहा कि है अनंत मेरे इस अनंत अपराध को क्षमा करो और यदि आप दर्सन नहीं देंगे तो मैं अपने प्राणों का ही परित्याग कर दूँगा भगवान कृष्ट ने कहा कि उस ब्रामन ने देने के लिए ब्रक्ष में अपना ही गमशा बांध करके निश्चय कर लेकि मैं तो प्राण ही दे दूँगा भगवान नहीं मिले तो पर यह कथा सुनके कोई से फांसी मत लगा लेना उसी समय दयार्द भगवान अनंत जो है उसी ब्रामन की व्याकुलता को सुन करके प्र भगवान की विभूती है और आस्रमों में चत्रुत आस्रम भगवान की विभूती है इसलिए या तो यती रूप में भगवान आएंगे या ब्रद्ध ब्रामन की रूप में आएंगे ब्रद्ध ब्रामन क्यों बालक और जवान क्यों नहीं बालक जवान पर भरोसा नहीं क प्रवेश किया तो देखा बड़ा विशाल नगर है बड़े ही रूब्बान इस्त्री पुरुश्रस में विद्धिमान है और भगवान अनन्त एक दिव्य रत्न में सिंगहासन पर विराजमान है भगवान अनन्त के निकट में शंख चक्र गदा पद्म शोभाय मान हो रहे है गरुड जी की बड़ी शोभा हो रही है कौस्तो मनी और बनमाला धारण की हुए भगवान अनन्त की शोभा को देख करके कॉंडिनमनी मुग्द हो गए शाष्टांग प्रणाम करके उंचे स्वर से बोले के हे भगवन आप हमारी रक्षा करो तम द्रिश्प्वा देव दे पाद ही है इस श्लोक से उन्होंने स्थुद्य की पापो हम पाप करमा हम पापात्मा पाप संभवा त्राहिमाम पुंडरी काक्ष सर्वपापारो भव ऐसा सुन करके भगवान बड़ी मीठी बानी में बोले कि तुम भैमत करो तुमारे मन में जो बात हो वो तुम बता दो बोलो भक्तवत्सल भगवाने की जहें कॉंडरी महरिशी ने कहा कि भगवन में धन के मद में मतवाले हो करके आपका जो प्रचक्ष स्वरूप अनंत है उस अनंत को तोड़ दिया था उसी पाप करम से में स्रीहीन हो गया हमारे घर में कला होती मुझसे कोई बोलता नहीं है मैं आपके दर्चन के लिए जंग बनों में भटक रहा हूँ आप करके आपने अपना मंगल में दर्चन हमें प्रदान किया अब आप हमें जो हमने पाप कर करम किया उसकी शांती का उपाय बताईए बाप तो बन गया हमसे आपके धागे का तिरसकार हमने कर दिया अब उसक वर्षों तक अनंत्वृत करो के वैसे तो अनंत्वृत जीवन परियंत करना चाहिए लेकिन 14 वर्षों तक तो लगातार करना चाहिए 14 करें चयुदा वर्ष के बाद उध्यापन करें फिर सुरूद कर सकता है इससे संपुर्ण पापों से मुक्त होकर संसार के सभी अभिष्ट पुत्र पहुत्रादिकों को प्राप्त करके अंत में मेरे नित्य धाम को प्राप्त करता है ऐसा इस वृत का प्रभाव है अंत में तुम हमार जो इस वृत को करता है अंत में मृत्यू के समय उसे मेरी याद अवस से आ जाती है और वहा मुझे ही प्राप्त होता है इसमें कोई संदेह नहीं है और मैं भी तुम्हें प्रसन्न हो करके दूसरा बरदान अपनी और से दे रहा हूँ यहाँ अनन्त व्रत जो करेगा वह संपूर्ण पापों से मुक्त हो करके संपूर्ण अविस्टों को प्राप्त कर लेगा तो कॉंडे ने रिशी ने कहा कि भगवन आपने बड़ी कृपा की हमें बड़ी शान्ती मिल गई है लेकिन आप कृपा करके बताओ कि आम का व्रक्ष जो मिला था जो बोरों से खिला हुआ था और फल एक भी नहीं था और कीडे कीडे उसमें भरे थे वो आम कौन था जिसने आपका पता नहीं बताया वो गाय कौन थी वो ब्रशव कौन था और वो पुसकरणिया कौन थी कुमर जिसमें कमल कुलार आदी खुल रहे थे वो गधा कौन था और वो हाथी कौन था और वो ब्रद ब्रामन कौन था इतने लोग मिले इनका परच्छय कृपा करके बताओ अनन्त ने कहा सचूत व्रक्षो विप्रो सव वेद विद्याविशार दा विद्यान दत्ता सिसे ब्यस्ते ना सव तरुतांग था वो आम का व्रक्ष वेद वेदांग को जानने वाला विद्वान ब्राहमन था उसने विद्यात व प्राप्त की पर विद्यार्थियों को प पर गया इसी पाप से वह व्रक्ष हुआ उसमें अनंत कीड़े भरे हुए और जो गव दिखाई पड़ी ना वो कोई प्राणी नहीं था वो साक्षा धर्ती माता ही तुमको दिखाई पड़ी जो बीज को खाने वाली प्रत्वी है वो दिखाई पड़ी और जो ब्रशब पर्स पर लेती देती रहती है ये बेदपाठ करने वाले ब्रामनों को नहीं दिया विक्षों को नहीं दिया उस पाप कर्म के कारण और आपस में वो पुस्करनी हो गई उनका जल इधर से उधर होता रहता है और जो गदा दिखाई पड़ा वो क्रोध ही था और जो हाथी दीखाई पड़ा वो साक्षात अभीमान था और जो ब्रद ब्रामन दिखाई पड़ा वो दूसरा वो साक्षात में ही हूं समझे ये बता दिया और जो गुफा हमने तुमको हाथ पकरके ले गई गुफा कोई दूसरी नहीं है ये संसार ही गुफा है और इस संसार गुफा में मैं भी राजमान रहता हूँ पर ये संत सद्गुरु की कृपा से ही मेरी प्राप्ती होती है ऐसा कहे करके अनंत देव भगवान ब्रामन के रूप में ब्रामन माने गुरू के रूप में पत्प्रदर्शक के रूप में आये और भगवान ने ही वो ब्रामन के रूप में आकर अनंत देव की सनिधी में ले गए अर्थात भगवान ही गुरू रूप में हाथ पकड़ करकी जीव को भगवान की नित्य सनिधी प्रदान कराते हैं यह बात बताई आप तो भगवान अंतरधान हो गए और उन कॉंटेम विश्य ने देखा कि जैसे स्वपन से जगने के बाद स्वपन के सब्दर से तरोहित हो जाते हैं ऐसी जो कुछ देखा था वो सब पतानी कहां चला गया विश्मित हो करके अपने घर को आ गए और आकर के कि यह राजर्ष्टी युदिश्ठिर तुम भी इस ब्रत को करो और इसकी कथा सुनो ब्रत करो ब्रामन को चवद्वर्श में जो फ़ल प्राप्त होगा है तुमको भी एक ही वर्ष में कथा सुनकर सब कुछ प्राप्त हो जाएगा भगवान ने युदिश्ठिर को कहा ब्रतों में उत्तम ब्रत जिसको सुनकर के सप्राणी पापों से छूड़ जाते हैं कुरुकुल में उत्पन युजश्टर जो सुध विचार वाले प्राणी संसार रूपी गुफा में सुप से फिरने की इक्षा करते हैं उनको तीनों लोकों के स्वामी अनंत भगवान का पूजन करना चाहिए और अनंत भगवान का साक्षात सुरूप जो अनंत सूत रहे उसको दाहने हाथ में बाधना चाहिए बुलो स्री अनंत भगवान की जये और पांडवो ने इस प्रकार से बृत किया और फिर वो चक्रवर्ती समराठ होगे भगवान ने करपा करके बताया यह अनंत भृत हमारे सनातन धर्म का प्राचीन भृत है पूजी गुरू जी कहते थे अनंत धारन करने वाले को वर्ष भर में अकाल मृत्यू नहीं होती है कोई संकट आएगा भी तो टल जाएगा अकाल मृत्यू क्योंकि कालात्मा भगवान का यह स्वरूप है और उसको सर्पदंसर नहीं करता है स्रद्धा पुर्वक अनंत धारन करने वाले को जहर भी कोई दे दे तो बच जाएगा मरेगा नहीं अनंत भगवान सब प्रकार से उसकी रक्षा करते हैं संपूर्ण अभिष्टों की पूर्ति करते हैं बस बिधा बिधी यह है कि अनंत वृत करे और पुरदारन करे तो वर्ष भर वो हाथ में रहना ही चाहिए उसको बीच में उतारना नहीं चाहिए शरी से प्रतक नहीं कर है वो लो स्री अनंत राम खृष्ट की प्यारी गईया सारे जग की माता है राम परकी प्यारी गईया सारे जग की माता है